चेहरे पर जमी हुई मैल और गंदगी को काली परत को हटाने का एक भौती कमाल का है काज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो कि आपके सकिन पर ग्लो लाने का काम करेगी और साथ ही आपके सकिन को बहुत की ज़्यादा गोरा निकरा हूँ और सुंदर भी बनाएगी इस रेमिडी को बनाना बहुत आसान है सबसे पहले हमने आपर वाइट वाले कोल्ड क्रीम का यूज करा है आप कोई भी क्रीम यूज कर सकते हैं अकेली हमारी जो कोल्ड क्रीम होती है वो अकेली काफी नहीं होती है हमारे चेहरे पर ग्लो लाने के लिए इसमें मैं एक ऐसी चीज डालने वाली हूँ जो कि इसकी गुणवत्ता को बढ़ा देगी यानि कि ये क्रीम दोगुनी तेजी से आपके लिए काम करेगी और आपके चेहरे पर निखार लाने में लग जाएगी इसमें हमें डालना है थोड़ा सा नारियल का तेल कोकुनट ओइल मल्टी परपस होता है इसे आप अपने सकिन पर भी यूज़ कर सकते हैं और बालों पर भी लगा सकते हैं आधी चमच हमें इसमें नारियल का तेल डालना है नारियल का तेल लंबे समय तक हमारी सकिन को मॉस्चुराइज रखने में मदद करता है सकिन को हाइडरेटेड रखता है ड्राय और फलेक की नहीं होने देता इसलिए हम इसमें थोड़ा से नारियल का तेल डालेंगे और मैं इसमें आधा नीबू भी निचोड़ कर डालने वाली हूँ नीबू के रस में विटामिन सी की मातरा बहुत ज़ादा होती है और विटामिन सी से भरपूर होने की वज़े से ये हमारे चेहरे के सकिन पर हो रहे दाग धबू को हटाने के लिए सबसे बेस्ट होता है हमारी skin की सबी problem को दूर कर सकता है nibu का russ नीबू का russ apply करने से Mirassemble याने की काली ज्ञाईों की तकलिफ भी दूर होती है अगर आपके चेरे पर सालों पुराने ज्ञाईों के निशान है तो lemon juice का use करने से आपके ज्ञाईों के निशान भी हलके हो जाएंगे अब हमें सबी चीजों का आपस मैचे से मिक्स करना है और हमारी रेमेडी बनकर तयार हो गई है इसे आपको किसी भी शादी या पार्टी में जाने के 15 से 20 मिनट पहले लगाना है और आपकी स्किन पर इतना अच्छा निखाराएगा कि शादी में सब आप से पूछेंगे कि आपने अपने फेस पर कौनसा फेशिल कराया है पार्लर में जाकर अपना पैसा बरबाद मत करिए हम लोग कितना सारा अपना पैसा खर्ज करते हैं महंगी-महंगी फेशल कराने में लेकिन फिर भी जो ग्लो आता है वो किवल टेंपररी रहता है लेकिन इसका निखार लंबे समय तक आपकी स्किन पर रहेगा इसे apply करने का तरिका है कि सबसे पहले आप इसे apply करें और फिर इसे स्क्रबिंग करें पांच, एक मिनिट के लिए ताकि आपके dead skin cells के लिए remove हो सके हलके हाथों से करें फूरे face पर और उसके बाद आपको उसको एक pack की तरह लगा कर सूखने देना है पंदरा से बीस मिनिट के लिए एक बार ये पैक अच्छे से सूख जाएगा फिर आप क्या करें इस तरी किसे नीबू का जो छिलका हमारा रखा हुआ है ना उसे आप इस तरी किसे छिलके की मदद से अपने फेस को थोड़ा सा रब करिए और फिर से 10 मिनिट सूख ने दीजि पहली पार इस रेमेडी को ट्राइ करा था तो इसके रिजल्ट्स वाकई में इतने कमाल की थे कि लंबे समय तक मेरे चेहरे पर रहे थे तो इसे अपलाए करें और अगर आपको मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल पर अगर इस वीडियो के लिंक को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर ज़रूर करें